Hello friends, welcome to Ivaan's world. तो आज हम baigan की भुजिया की रेसिपी शेयर करेंगे। इसे बैगन भाजा भी बोलते हैं और इसे लोग बहुत ही पसंद करते हैं, बिहार में हो बंगाल में, इसे लोगों के फेवरेट होते हैं। और ये सिर्फ आप दाल चावल के साथ ये लंच में रेसिपी बनाएं, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। सो इसके लिए देख सकते हैं हमने एक बैगन लिया है और बैगन हमारा बहुत ही अच्छा है, एक भी बीज नहीं है। सो इसे हम चाकू की हेल्प से इस तरह से गोल गोल स्लाइसेस में कट कर लेंगे। और स्लाइसेस बहुत पतले नहीं रखने हैं और बहुत मोटे भी नहीं रखने हैं, मीडियम साइज के स्लाइसेस रखें। और इस तरह से हम इसे गोल गोल स्लाइस में कट कर लेंगे। अब इसे एक बाउल में डालेंगे और उसमें पानी डालकर इसे पानी से धुल लेंगे। सो ठंडे पानी से हम इसे एक बार अच्छे से धुल लेंगे। बस पानी में डालकर इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। और ये बैगन की भुजिया बहुत ही स्वादिष्ट बनती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। और एक मैं कुछ नए तरीके से ये अब भुजिया बता रही हूँ आपको। सो अब हम एक खल लेंगे, उसमें थोड़े से अदरक और थोड़े से लहसुन और दस कलियाँ इसे हम अच्छे से कूच लेंगे, देख सकते हैं रफली। और अब हम एक बाउल लेंगे, बाउल में सारे बैगन के जो स्लाइसेस है वो डालेंगे। अब हम इसमें सारे मसाले डालेंगे। सो पहले हमने डाला है हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक, उसके बाद धनिया पाउडर, थोड़ी सी जीरा पाउडर, थोड़े से लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। सो नॉर्मल मसाले जो घर में अवेलेबल होते हैं वही सब मसाले डालने हैं आपको, धनिया, जीरा, मिर्ची और उसमें हम दो हरी मिर्ची भी महीन महीन चॉप्ड कर कर डाल देंगे। और जो हमने अदरक और लहसुन का जो पेस्ट बनाया था खल में वो हम डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से करेंगे मिक्स, देख सकते हैं। इस तरह से आप इसे ऊपर नीचे कर कर मिक्स कर लें ताकि सारे मसाले हैं जो हर एक स्लाइसेस में लग जाएं। अब हम इस चलते हैं भुजिया बनाने की ओर। सो अब हम गैस पे तवा चढ़ाएंगे और ये अब तवा पे बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छे बनेंगे, आपकी एक भी भुजिया टूटेगी नहीं, बैगन का भाजा टूटेगा नहीं। और उसमें हमने चार तीन से चार चम्मच सरसों तेल डाला। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया है तब हम बारी बारी से सारे स्लाइसेस को इस तरह से फैला देंगे तवा पे। और यहाँ पे हम फ्लेम कर देंगे लो, और अब हम फ्लेम लो पे ही इसे सेकेंगे। सो तेज़ करेंगे बैगन पकेगा भी नहीं और जल जाएगा। सो लो फ्लेम पे हम इसे अच्छे से कुक करेंगे। देख सकते हैं हमने सारे स्लाइसेस को डाल दिए, मिर्ची और जो भी मसाले थे ऊपर से हमने उसमें डाल दिए हैं। अब हम इसे लीड से ढककर लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट बाद ऊपर से हल्का सा तेल और डाल देंगे। देखेंगे अब बैगन ऑयल बहुत ही ऑब्जर्व करता है। सो इस तरह से फिर से हम इसे एक साइड हमारा थोड़ा पक गया है, इसलिए हम बारी बारी से सारी स्लाइसेस को हमने पलट दिया है। सो इस तरह से सारे स्लाइसेस को हम बारी बारी से पलट देंगे और दोनों तरफ से पलट कर ही पकाएं ताकि दोनों तरफ से अच्छे से बैगन का भुजिया हमारा कुक हो। सो इस तरह से एक बार हमने इसे पलट दिया है। पलट कर अब हम ढककर फिर से छोड़ देंगे दो से चार मिनट तक। और जैसे जैसे ये ये बैगन पकने लगेंगे, देख सकते हैं ऐसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा और अच्छे से कुक हो जाएंगे। देखें बैगन बहुत ही जल्दी पक जाते हैं। लो फ्लेम करेंगे तो ज़्यादा टाइम नहीं लगते हैं। पाँच से दस मिनट में आपकी ये बैगन के भाजा की रेसिपी तैयार हो जाएगी और बहुत ही स्वादिष्ट होती है ये भुजिया और सब भुजिया से भी अलग। देख सकते हैं अब ऑलमोस्ट हमारा बैगन का भाजा रेडी है। इस तरह से अच्छे से कुक हो गया है। देख सकते हैं बैगन अच्छे से गल चुका है। हमको बस यही चाहिए था, इस तरह से हो जाए। उसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे। एक दो मिनट तक थोड़ा फ्लेम हाई करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम गैस हमने ऑफ़ कर दिया है और हमारा बैगन का भुजिया रेडी है। और इसे हमने लंच में बनाया था। और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है आप ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं नई नई रेसिपी लाती रहूँगी और मैं अपना लंच थाली दिखा रही हूँ। सो दाल, चावल और सलाद के साथ ये भुजिया बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank.